जय हिंद beautiful people, this is Vijay Rai and welcome to V talk India, जहां हम हिंदी भाषा में कॉर्पोरेट स्किल्स को सिंप्लीफाई करते हैं। And basically right now we are covering educational video, जिसमें हम ये बात कर रहे हैं कि indian education system में क्या-क्या चीज़ें बनी हुई है, किस-किस हिसाब से हमारा एजुकेशन सिस्टम फ्रेम है। जिसमें हमने लास्ट वीडियो में ये देखा था कि अभी जो एजुकेशन सिस्टम है उसको चार कैटेगरी में बांटा जा सकता है, जिसमें एक एकेडमिक एजुकेशन है, फिर प्रोफेशनल एजुकेशन है, then there is government sector, और उसके बाद हम स्किल बेस्ड सेक्टर की बात कर रहे थे, जिसमें एक टेक्निकल सेक्टर निकलता है और नॉन टेक्निकल सेक्टर। तो अभी ये जो वीडियो है उसका पार्ट टू है, जिसमें हम बात करने वाले हैं कि ऐसे कौन-कौन से फैक्टर हैं जो टाइप ऑफ कोर्सेज होते हैं, किस-किस फैक्टर पे डिसाइडेड होते हैं और आपको कौन से कोर्स में ऑप्ट करना चाहिए, किस कोर्स में एनरोल करना चाहिए। तो अगर हम बात करें टाइप ऑफ कोर्सेज की, as per Indian education system कौन-कौन से कोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं, तो there are three types of courses. एक होता है Diploma Course, एक है Degree Course और एक होता है Certificate Course. हालांकि जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ रही है उसमें थोड़ा सा चेंज आया है टाइप ऑफ कोर्सेज में भी और अदर चीज़ों में भी, लेकिन एज पर करंट सिनेरियो अभी जो हमारे पास टाइप ऑफ कोर्सेज अवेलेबल हैं, जितने भी कॉलेज और, uh, इंस्टीट्यूशंस, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस चल रहे हैं, उसमें एक Degree Course होता है, फिर Diploma Course होता है और Certificate Course होता है। अब ये कैसे पता चलेगा हमें कि हमें Diploma Course करना चाहिए या Degree Course करना चाहिए या फिर Certificate Course के लिए जाना चाहिए? इसके लिए देयर आर फाइव पॉइंट्स। वो जो पांच बेसेस हैं, पांच फैक्टर हैं, वो अभी मैंने क्लासीफाई किए हैं and I let you know कि उसके अकॉर्डिंग उसी फैक्टर के बेस पे आप ये डिसाइड कर पाओगे कि आपके लिए Degree Course Best रहेगा या Diploma Course Best रहेगा या कब आपको Certificate Course करना चाहिए। तो अगर हम फैक्टर की बात करें तो सबसे पहला फैक्टर यहाँ पे Duration को लिया जा सकता है। Duration इन द सेंस, आप देखोगे कि जितने भी Degree कोर्सेज हैं, Degree कोर्सेज में जैसे ग्रेजुएशन Degree होती है तो आइडियली ग्रेजुएशन थ्री इयर्स की होती है, वहीं मास्टर Degree टू इयर्स के होते हैं। Same goes on with PhD, BEd, सभी का अपना अपना टाइम क्लासिफिकेशन होता है, फोर इयर्स का है या टू इयर्स का है। तो आपको अगर Degree Course करना है तो वहां पे ये भी मैटर करेगा कि आपके पास क्या उतना सूटेबल टाइम है, आप उतना टाइम दे पाओगे, थ्री इयर्स आपके पास होंगे या नहीं होंगे, और आगे आपका गोल क्या है, आपके प्लान्स क्या हैं। दूसरी साइड अगर हम Diploma कोर्सेज की बात करें तो Diploma कोर्सेज में जो Diploma होता है बेसिकली वन और टू इयर्स के अराउंड का होता है। कुछ Diploma कोर्सेज वन ईयर के होते हैं, कुछ वन एंड हाफ ईयर्स के होते हैं और कुछ टू इयर्स के भी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो ई अकाउंटिंग का Diploma है वो वन ईयर का भी होता है और वन एंड हाफ ईयर्स का भी होता है। वैसे ही जो कंप्यूटर में Diploma होता है डीसीए, वो वन ईयर का भी होता है और टू इयर्स का भी होता है। तो ये देखना पड़ेगा कि आप किस कोर्स को परस्यू करना चाहते हो और आपके लिए क्या सही रहेगा, आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। सिमिलरली जो Certificate होता है, बेसिकली Certificate कोर्सेज जितने भी होते हैं वो थ्री मंथ से लेके सिक्स मंथ तक के होते हैं। कि आप जैसे फॉर एग्जांपल कंप्यूटर में Certificate Course करना चाहते हैं तो आइडियली वो थ्री मंथ्स का होगा। अगर आप इंग्लिश में स्पोकन इंग्लिश करना चाहते हैं तो उसका भी Certificate आपको इंस्टीट्यूशन से, प्राइवेट इंस्टीट्यूट जितने होते हैं वो प्रोवाइड करते हैं, तो थ्री टू सिक्स मंथ के कोर्सेज होते हैं। तो आपकी Need के अकॉर्डिंग आपके पास टाइम Duration कितना है और इतना टाइम जो Degree है, Diploma है, Certificate है, इन सब में लगता है, उस बेसिस पे आप डिसाइड कर पाओगे। अब नेक्स्ट फैक्टर आता है हमारी Need. Need मतलब रिक्वायरमेंट, कि कई बार क्या होता है कि फॉर एग्जांपल अगर आप गवर्नमेंट जॉब में अप्लाई करना चाहते हैं तो गवर्नमेंट जॉब में बेसिकली जो वैकेंसीज होती हैं, कुछ वैकेंसीज टेंथ के बेसिस पे निकलती हैं, कुछ 12th के बेसिस पे निकलती हैं, कुछ ग्रेजुएशन के बेसिस पे भी निकलती हैं। तो वहाँ पे आपको उसकी रिक्वायरमेंट फुलफिल करनी पड़ेगी। It means कि ये आपकी Need बन गई है कि आपको ग्रेजुएशन की ही Degree चाहिए, तो वहाँ पे आपको ग्रेजुएशन की ही Degree चाहिए, आप Diploma वाले ऑप्शन में नहीं जा सकते। लेकिन दूसरी साइड अगर देखें तो काफ़ी सारे वैकेंसीज ऐसे भी निकलते हैं कि वहाँ पे Degree भी चाहिए होता है और Diploma भी चाहिए, तो आपको degree course भी करना पड़ेगा और Diploma भी करना पड़ेगा। ये ज़्यादातर टेक्निकल कोर्सेज जितने भी हैं, फॉर एग्जांपल कंप्यूटर के होते हैं, इंजीनियरिंग लाइन के कोर्सेज होते हैं या जितने भी टेक्निकल सेक्टर होते हैं उसमें ज़्यादातर ये होता है। तो वहाँ पे आपको Degree भी चाहिए होगा किसी ना किसी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड ऑफ एजुकेशन से, और साथ के साथ आपको Diploma भी करना पड़ेगा। कुछ वैकेंसीज ऐसी होती हैं जहाँ पे सिर्फ Certificate कोर्सेज से काम चलता है, वहाँ पे सिर्फ वो Certificate मांगते हैं। जैसे कंप्यूटर के ओ लेवल के Certificate होते हैं, ए लेवल के Certificate होते हैं। तो ऐसे कोर्सेज में जहाँ पे Certificate की रिक्वायरमेंट होती है आप वहाँ पे Certificate प्रेजेंट करोगे। जहाँ Diploma की रिक्वायरमेंट होती है आपको वहाँ Diploma Course चाहिए, जहाँ पे Degree की रिक्वायरमेंट होती है वहाँ पे Degree Course ही करना पड़ेगा। तो आपकी Need पे डिपेंड करेगा कि कौन सा Course करना है। अब नेक्स्ट फैक्टर की बात करें तो नेक्स्ट फैक्टर हमारा आता है Finance. Finance in the sense कि देखो जितने भी कोर्सेज अवेलेबल हैं, कोई भी कोर्सेज अगर हम करने जाएं, चाहे college से करें, इंस्टीट्यूट से करें, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से करें या प्राइवेट इंस्टीट्यूट से करें, सभी में थोड़ी बहुत फीस देनी ही पड़ती है। देयर आर सर्टन इंस्टीट्यूशंस जो कम फीस भी लेते हैं और कुछ इंस्टीट्यूशंस ऐसे भी हैं जो ज़्यादा फीस भी लेते हैं। तो आपकी इकोनॉमिकल कंडीशन कैसी है, आपका फाइनेंशियल फैमिली बैकअप कैसा है, इस पर भी डिपेंड करेगा कि आपको कौन सा Course ऑप्ट करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर आप किसी ऐसे बड़े Course में जाना चाहते हैं, Degree Course करना चाहते हैं जिसकी कॉस्ट 20 लैक्स, 30 लैक्स या 50 लैक्स के अराउंड है, लेकिन आपकी इकोनॉमिकल कंडीशन ठीक नहीं है, आपका फैमिली बैकअप इतना नहीं है, तो आप वो Course परस्यू नहीं कर पाओगे। वहीं अगर आपका बजट अलाउ करेगा Diploma Course करने के लिए तो आप Diploma Course कर पाओगे, और अगर वो बजट Diploma और Degree भी अलाउ नहीं करता तो फिर आप Certificate Course ऑप्ट कर सकते हो। अगर हम बात करें कि किस Course की प्राइस रेंज क्या रहती है, फीस क्या रहती है, तो इसको स्पेसिफाई नहीं किया जा सकता क्योंकि हर इंस्टीट्यूशंस का, जितने भी college हैं, जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जितने भी कोचिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, सबका अलग-अलग क्राइटेरिया होता है। बट यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि जो भी Certificate कोर्सेज होते हैं वो सबसे कम टाइम Duration के होते हैं, तो उनकी फीस सबसे ज़्यादा होती है in comparison of Diploma and Degree. और वहीं जो Diploma कोर्सेज होते हैं वो एक मिड रेंज के होते हैं क्योंकि उनका टाइम Duration 1 और 2 इयर्स के बिटवीन होता है। और जब Degree कोर्सेज की बात आती है तो Degree कोर्सेज की फीस सबसे ज़्यादा होती है। तो आपको देखना पड़ेगा कि आपकी इकोनॉमिकल कंडीशन कैसी है, आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन कैसी है, उस बेसिस पे आप Course को ऑप्ट कर सकते हो। नेक्स्ट फैक्टर आता है value. Value in the sense कि Degree Course की वैल्यू ज़्यादा है, Certificate की वैल्यू ज़्यादा है या फिर Diploma Course की वैल्यू ज़्यादा है।
हालांकि अगर देखा जाए तो जितने भी तीनों टाइप के कोर्सेज जो अवेलेबल हैं, हर किसी की अपनी एक वैल्यू है और अपनी जगह पे तीनों बराबर हैं, तीनों सही हैं। लेकिन अगर कंपैरिजन करने की बात करें कि Degree ज़्यादा वैल्यूएबल है या Certificate ज़्यादा वैल्यूएबल है या Diploma ज़्यादा वैल्यूएबल है, तो इनका आपस में कंपैरिजन हो सकता है, लेकिन तीनों अपनी जगह पे सही हैं और तीनों अपनी जगह पे ज़रूरत है। जैसे कि हमने Need वाले फैक्टर में देखा कि जिसकी आपको ज़रूरत होगी वो तो आपको करना ही पड़ेगा, वहाँ पे आप वैल्यू नहीं देख पाओगे कि हाँ मुझे ये ज़्यादा वैल्यूएबल है तो इसको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आइडियली अगर वैल्यू की बात करें कंपेयर करके तो Degree Course की वैल्यू सबसे ज़्यादा होती है in comparison of Diploma and Certificate. Diploma course की वैल्यू Certificate से ज़्यादा होती है और Degree से कम होती है। वहीं जो Certificate course होता है उसकी वैल्यू Diploma और Degree इन तीनों से कम होती है क्योंकि वो सबसे कम टाइम Duration का होता है। अब अगर नेक्स्ट फैक्टर की बात करें तो बात आती है Authenticity की। Authenticity इन द सेंस कि Degree Course की जो Authenticity है वो ज़्यादा होगी या Diploma की Authenticity ज़्यादा होगी या फिर Certificate की Authenticity ज़्यादा होगी। तो Authenticity जब भी आपको देखना होगा तो आप Authenticity टाइप ऑफ Course के बेस पे नहीं देख सकते, बल्कि जिस इंस्टीट्यूट से, जिस ऑर्गेनाइजेशन से, जिस college से आप करने जा रहे हो Course को, वो Course परस्यू करने जा रहे हो, उसकी Authenticity आपको देखनी पड़ेगी। इट मीन्स कि जिस college से, जिस इंस्टीट्यूट से आप करने जा रहे हैं वो इंस्टीट्यूट कौन से बोर्ड से रिकॉग्नाइज्ड है, कौन से बोर्ड से एफिलेटेड है, उसका एफिलिएशन कहाँ से है, वो Authenticity डिफाइन करेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप दिल्ली के किसी भी college से कोई Course करते हैं, अगर आप Diploma Course करते हैं या फिर Degree Course करते हैं, तो उसकी वैल्यू जो दिल्ली यूनिवर्सिटी बोर्ड है उसके अंदर सारे college रिकॉग्नाइज्ड होते हैं, तो उसकी Authenticity दिल्ली यूनिवर्सिटी के बेसिस पे मानी जाएगी, जिसकी अपने आप में बहुत ज़्यादा वैल्यू है, ना सिर्फ इंडिया में बल्कि आउटसाइड इंडिया भी। ऐसे ही अगर आप किसी और बोर्ड से रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से कोई Diploma Course या फिर Degree Course करते हैं तो जो college या इंस्टीट्यूट जहां से एफिलेटेड हुआ है, जिस स्टेट से एफिलेटेड है, जिस बोर्ड से एफिलेटेड है, उसके बेसिस पे उसकी Authenticity जज की जाएगी। तो Authenticity को जज करने के लिए आपको जिस इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से आप कर रहे हैं उसकी एफिलिएशन पे ध्यान देना पड़ेगा। सो ये कुछ ऐसे फैक्टर हैं जो आपकी Course डिसाइडिंग में कि आपको Diploma करना है, Certificate करना है या फिर Degree Course करना है, कौन सा Course आप ऑप्ट करना चाहते हैं, उसमें आपकी हेल्प करेंगे। I hope you like this video. अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आपको अगर लगता है कि किसी स्टूडेंट्स को या कोई ऐसा पर्सन है जो कोर्सेज करना चाहता है और उसको क्लैरिटी नहीं है, तो आप इसको व्हाट्सएप पे उनको शेयर कर सकते हैं, इसका लिंक शेयर कर सकते हैं या अपने सोशल मीडिया वॉल पे भी शेयर कर सकते हैं। और साथ ही अगली वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हैं हमें कमेंट करके वो भी बताइए। And that's it for this particular video. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक हमेशा की तरह हंसते मुस्कुराते रहिए और टाइम एंड टेक्नोलॉजी के साथ अपने कॉर्पोरेट स्किल्स को बढ़ाते रहिए।